अवैध रूप से बांग्लादेश में प्रवेश करते समय दो अलग अलग सीमाओं से सात बांग्लादेशियों को गिरफ्तार किया गया। पुलिस सूत्रों के अनुसार सात बांग्लादेशी नागरिकों को बीएसएफ की 143 बटालियन के बॉर्डर गार्ड्स ने उस समय गिरफ्तार किया जब वे स्वरूपनगर में ताराली और हकीमपुर सीमा के माध्यम से अवैध रूप से बांग्लादेश में प्रवेश कर रहे थे। गिरफ्तार लोगों में लिप्पी बेगम, अदुरी दास, एकरामुल गाजी, काकली खातून, एमडी फैसल, स्वीटी खातून और जैस्मीन खातून शामिल हैं। उनके घर बांग्लादेश के विभिन्न जिलों में हैं। आज उन्हें स्वरूपनगर पुलिस स्टेशन द्वारा आगे की कानूनी कार्रवाई के लिए बशीरहाट महकमा अदालत में भेजा गया। अवैध रूप से बांग्लादेश में प्रवेश करते समय दो अलग अलग सीमाओं से सात बांग्लादेशियों को गिरफ्तार किया गया। पुलिस सूत्रों के अनुसार सात बांग्लादेशी नागरिकों को बीएसएफ की 143 बटालियन के बॉर्डर गार्ड्स ने उस समय गिरफ्तार किया जब वे स्वरूपनगर में ताराली और हकीमपुर सीमा के माध्यम से अवैध रूप से बांग्लादेश में प्रवेश कर रहे थे। गिरफ्तार लोगों में लिप्पी बेगम, अदुरी दास, एकरामुल गाजी, काकली खातून, एमडी फैसल, स्वीटी खातून और जैस्मीन खातून शामिल हैं। उनके घर बांग्लादेश के विभिन्न जिलों में हैं। आज उन्हें स्वरूपनगर पुलिस स्टेशन द्वारा आगे की कानूनी कार्रवाई के लिए बशीरहाट महकमा अदालत में भेजा गया।